इसका फेस है यह आज इसका तीसरा फेस है अब 6 मार्च से लेकर के 10 मार्च तक हम यहां जितने बैंक्स हैं SBI और LIC का उफिस उनके बाहर धरना देंगे और उसके बाद 10 मार्च को उसके बाद जो 17-16 मार्च को प्रदेश तर पे प्रदेश के जितने पद अधिकारी हैं कॉंग्रस पार्टी के वो सब धरना देंगे राज भबन में जाएंगे और जब तक यह मांग जो है जो हमारी मांग है JPC या सिटिंग जैस की यह नहीं क्यानम होती है सौलब तब तक हम जो है ब्लॉक्स तर तक बूद्स तर तक इस पर धरना देते रहेंगे 23 जनवरी को हिड़नबर्ग ने एक रिपोर्ट भी है रिड़नबर्ग न्यूयोक के एजनसी है और उन्हों जब से वह रिपोर्ट अडानी के खिलाफ आई है तो पूरे हिंदूस्तान में संसर से लेकर सड़कों पता की चर्चा चली है जिसको लेकर कंग्रेस पार्टी ने संसर में भी आवाज उठाई थी हमारे नेता राहूल गांदी जी ने और मलका अरजुन खड़के जी ने ये बा कर जो काग्रेस पार्टी है वो जेपीसी की रिमांड करती है या जेपीसी कर रहे या फिर सिटिंग जजज आफ सुप्रीम कोर्ट वो उसकी इनक्वारी करें उसको लेकर मोदी जी क्यों डर रहे है क्यों अपने मित्र को बचाने की कोशिश कर रहे है हम यह सूब पूछते तो उसको लेकर उन्हें जो corporate world में जो खास और डानी ग्रूप ने जो fraud किया उसको लेकर उन्हें उजागर किया जिसको लेकर Congress Party डिमांड करी जेपीसी और सिटिंग चीफ सिटिंग justice of Supreme Court को लेकर लेकर लेकिन मोधी जी उस पर नहीं कुछ कर रहे हम तो यह कहना चाहते है कि ज अगर एटलिस वो एडियाई एडी और सीबियाई वहां खंगालती तो पता लगता है दूद का दूद पानी का पानी होता कि जिसलिए आपने अजेंसी तोर पर अपने नीजी जो खास तोर पर पर पालिटिकल आपके opposition parties हैं उसके लिए इसको लेकर हमारी विप्तिया और इ जैसे कहा अजाद साब ने कि पारलिमेंट से लेकर सड़कों तक बुलॉक से लेकर बू तक इसके खिलाफ प्रदशन करेंगे